नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है शिकायतों का कबाड़ा। काफ़ी देर बेल बजने के बाद आरती ने बड़े बेमन से जाकर दरवाज़ा खोला। शेखर घर में एंटर होते ही सोफे पर जाकर बैठ गई। सुबह की घटना चलचित्र की बात दिमाग में चलने लगी। शेखर की गलती सिर्फ इतनी थी कि आरती की सहेली शिखा को अपने घर आने के लिए मना कर दिया था, क्योंकि उसे लगता था कि पड़ोसियों की बातें आकर के शेयर करती हैं, जिसे आरती सुनकर व्यथित होता जाती है और उसके ऊपर बुरा असर पड़ रहा है। इसी बात को लेकर दोनों में कहा सुनी हो गई थी। बात इतनी बढ़ गई थी कि आरती ने मायके जाने का निर्णय ले लिया। शेखर कुछ नहीं बोला और ऑफिस निकल गया था। घर आरती अपनी तैयारी पूरी कर चुकी थी। शेखर ने बहुत मनाने की कोशिश की पर आरती नहीं मानी और जाने लगी। शेखर ने बोला, अगर तुम नहीं मानती हो तो कोई बात नहीं, कहीं भी जाते समय बड़ों का आशीर्वाद लेते हैं, तुम जाओ और माता पिता का आशीर्वाद ले लो, मैं तब तक गाड़ी निकालता हूँ। आरती माता पिता का आशीर्वाद लेने चली गई और शेखर कमरे में गया। आरती के बैग में उसने जाने क्या क्या रखा और बाहर निकलकर गाड़ी चलाने लगा। आरती जाकर चुपचाप गाड़ी पर बैठ गई। स्टेशन तक किसी की आपस में बात नहीं हुई। शेखर स्टेशन पर छोड़ कर के वापस चला आया। आरती की गाड़ी जाने में अभी एक डेढ़ घंटे की देरी थी। अब स्टेशन पर वही सोचने लगी सुबह की घटना के बारे में। शाम की छह बज चुकी थी। ठंडी हवाएं चलनी शुरू हो गई थी। अब उसे ध्यान आया उसने कोई गर्म कपड़ा लिया ही नहीं था। फिर कुछ सोचते हुए उसने बैग खोला। उसमें एक शाल और स्वेटर और कुछ पैसे एक पर्ची पर लिखा हुआ था। मिला पर्च। पर्ची पढ़ते पढ़ते आरती का गला भर आया, चेहरा आंसुओं से भर गया। सोचने लगी कि शेखर उसका कितना ख्याल रखता है, उसे इस तरह से नहीं लड़ना चाहिए था। जब वह मम्मी पापा के पैर छूने उनके कमरे में गई थी तभी शेखर ने ही सब सामान उसके बैग में रख दिया था और पर्ची पर लिखा था, ठंड का मौसम है और रात भर का सफ़र है, तुम्हें सर्दी न लगे इसलिए मैं कपड़े रख दे रहा हूँ और कुछ पैसे रखे हैं जो तुम्हारे मायके में तुम्हारे काम आएंगे। जब तुम्हें ऐसा लगे इतनी छोटी सी बात पर हमें नहीं झगड़ना चाहिए था, तब वापस चली आना, मैं तुम्हारा सदैव इंतजार करूँगा। तुम्हारा Shekhar, really I love you. बस एक बात याद रखना, दो पहियों की गाड़ी एक पहिए पर नहीं चल सकती। शेखर बड़े अनमने ढंग से घर में कदम रखा और सोफे पर जाकर बैठ गया। रात के दस बज चुकी थी। आरती वापस आ गई थी। आरती बोली, आप ऐसे क्यों बैठे हैं, डिनर नहीं करना है क्या? हाथ धो लीजिए, मैंने डिनर लगा दिया है।
शिखर जैसे विश्व का आठवां अजूबा दिख रहा है। आरती का हाथ पकड़कर गले से लगा लिया। आरती ने सिर्फ इतना ही कहा, शिकायतों का पुलंदा बांध रखा था मैंने, तुमने गले से लगाकर सारी शिकायतों का कबाड़ा कर दिया। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये मेरी कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं ऐसी और नई कहानियों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।